मॉर्निंग एवरीवन, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Atom के बारे में कि Atom होता क्या है। तो चलिए समझते हैं Atom को। The smallest particle of matter is known as atom. देखिए, किसी भी Matter के स्मॉलेस्ट पार्टिकल को हम लोग क्या कहते हैं? Atom कहते हैं। अब यहाँ सवाल आता है कि Matter आखिर में होता क्या है। तो anything occupying space having mass containing volume is known as matter. देखिए, कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती हो, जिसका द्रव्यमान हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? Matter कहते हैं। जैसे सपोज हम लोग इस पेन का बात करें तो ये पेन एक Matter है। कैसे Matter है जी? क्योंकि इस पेन का अपना कुछ ना कुछ मास होगा, ठीक है। और अगर इसको हम लोग इस पेपर पे रख दे रहे हैं तो ये इस पेपर के स्पेस को क्या कर रहा है? ऑक्यूपाई कर रहा है, है ना। तो स्पेस को भी ये ऑक्यूपाई कर रहा है ये सब्सटेंस, तो ये क्या कहलाएगा? आपका Matter कहलाएगा। I hope आप Matter समझ गए होंगे। हम लोग अपने सराउंडिंग में जितने भी वस्तुओं को देखते हैं, जितने भी थिंग्स को देखते हैं, सारे सब्सटेंस क्या होते हैं? आपके Matter होते हैं, क्योंकि सभी का कुछ ना कुछ अपना मास होता है और कुछ ना कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। ठीक है जी, I hope आप Matter समझ गए होंगे। अब देखिए, Atom जो है, Atom के तीन फंडामेंटल पार्टिकल है। कितने फंडामेंटल पार्टिकल है? तो तीन। कौन कौन से है वो? तो एक आपका इलेक्ट्रॉन है, दूसरा आपका प्रोटॉन है, तीसरा आपका न्यूट्रॉन है। तो मतलब यहां पर यह है कि Atom जो है वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के कॉम्बिनेशन से बनता है। फंडामेंटल पार्टिकल का मतलब यही होता है कि वो किन किन चीजों से मिलकर बना हुआ है। जब हम लोग Atom को तोड़ते हैं तो वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में क्या होता है? टूटता है। I hope आप समझ पा रहे होंगे। अब देखिए, इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी आखिर में किसने किया है, कौन से साइंटिस्ट हुए जिन्होंने आपका इलेक्ट्रॉन का डिस्कवर किया? तो इलेक्ट्रॉन का जो डिस्कवर है वो जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था। ठीक है जी। और इलेक्ट्रॉन कैसा चार्ज है? तो इलेक्ट्रॉन एक नेगेटिव चार्ज है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। अब बात आता है प्रोटॉन का कि प्रोटॉन का डिस्कवरी किसने किया है। तो प्रोटॉन का डिस्कवरी ई गोल्डस्टीन के द्वारा किया गया है। और प्रोटॉन कैसा चार्ज होता है? तो प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होता है। ठीक है जी। अब हम लोग बात करेंगे न्यूट्रॉन का कि न्यूट्रॉन का डिस्कवरी किसने किया है। तो न्यूट्रॉन का डिस्कवरी आपके जेम्स चैडविक ने किया है। ठीक है। और न्यूट्रॉन कैसा चार्ज होता है? तो न्यूट्रॉन न्यूट्रल चार्ज होता है, उस पर किसी तरह का कोई चार्ज नहीं होता है, ना ही उस पर पॉजिटिव चार्ज होता है, ना ही उस पर नेगेटिव चार्ज होता है। तो वो होता क्या है? न्यूट्रल होता है। ठीक है। देखिए, इलेक्ट्रॉन जो है वो आपके सेल में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, जबकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आपके Atom के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं। I hope आप Atom के बारे में समझ गए होंगे।